नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको बहुत ही खूबसूरत सा sweater का डिज़ाइन बनाने के लिए बताऊंगी। इसे आप किसी भी project पे दीजिए, ये बहुत खूबसूरत लगेगा। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास दी गई घंटी को दबा दीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं। पहले आप अपने सिलाई पर अपने sweater के अनुसार फंदा डाल लीजिए। फंदा आप 12 के मल्टीप्लस पे डालिए और 5 फंदा एक्स्ट्रा डाल दीजिए। फंदा डालने के बाद आप border बना लीजिए। border बनाने के बाद आप ये डिज़ाइन शुरू कीजिए। तो इस डिज़ाइन को सीधा के तरफ से बनाना है। तो सीधा के तरफ से देखिए, पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे, धागा को आगे करेंगे और 3 फंदा उल्टा बनाएंगे। 1, 2, 3, 3 फंदा उल्टा बना लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे और 2 फंदा सीधा बनाएंगे। फिर धागा आगे करेंगे और 2 फंदा उल्टा बनाएंगे। फिर धागा पीछे करेंगे और 1 फंदा सीधा बनाएंगे। फिर धागा आगे, 2 फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, 2 फंदा सीधा। तो देखिए यहाँ पर एक फंदा को छोड़ के 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12 फंदा हो गया। ये 12 फंदा को हम पूरे सिलाई में रिपीट करते जाएंगे। अब लास्ट में देखिए धागा आगे करेंगे और 3 फंदा उल्टा बनाएंगे। 1, 2, 3, 3 फंदा उल्टा और लास्ट का एक फंदा सीधा से बना लेंगे। तो देखिए हम पूरी सिलाई बना लिए हैं और अब हम बनाएंगे उल्टा के तरफ से। उल्टा के तरफ से देखिए पहला फंदा को उल्टा से उतार लेंगे, धागा को पीछे करेंगे और 3 फंदा सीधा बनाएंगे। 1, 2, 3, 3 फंदा सीधा, फिर धागा आगे और 2 फंदा उल्टा। 1, 2, 2 फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और 2 फंदा सीधा। 1, 2, धागा आगे, एक फंदा उल्टा। तो इस तरह से जो फंदा जैसा है उसी तरह से बनाते जाएंगे। तो देखिए उल्टा के तरफ से हम पूरी सिलाई बना लिए हैं, जो फंदा जैसा था उस तरह से। और अब हम बनाएंगे तीसरा सिलाई, चौथा सिलाई, पांचवा सिलाई, छठा सिलाई, 4 सिलाई हम इसी को रिपीट करेंगे। तो हम रिपीट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम 4 सिलाई रिपीट कर लिए हैं और रिपीट करने के बाद अब हम बनाएंगे सातवां सिलाई सीधा के तरफ से। तो सातवां सिलाई देखिए पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे, धागा आगे और 3 फंदा उल्टा बनाएंगे। 2, तीन। तीन फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे करेंगे। और देखिए ये दो फंदा को इधर लाएंगे और इस दो फंदा को इधर ले जाएंगे। तो इसको हम पीछे के तरफ से ऐसे आगे लाएंगे, देखिए, और इसको हम इधर ले जाएंगे इस तरह से, और इसको इस पे सलाई पे चढ़ा लेंगे। अब देखिए इसको चारों को हम सीधा बनाएंगे। एक, एक, दो, तीन, चार। चार फंदा सीधा बना लेंगे। और देखिए ये जो फंदा सीधा का है इसको भी हम सीधा से बनाएंगे। पांच फंदा हो गया सीधा का। अब इस दो फंदा को इधर ले जाएंगे और इस दो फंदा को इधर लाएंगे। तो हम इसको उतार के पीछे के साइड से दो फंदा को पीछे ले जाएंगे और इसको जो है आगे लाएंगे, ऐसे इसको आगे ले आएंगे और इसको हम सीधा से बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार। चार फंदा सीधा बना लेंगे, देखिए इस तरह। फिर देखिए धागा आगे, तीन फंदा को उल्टा बनाएंगे। एक, दो, तीन। तीन फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा। तो देखिए हम पूरी सिलाई बना लिए हैं और उल्टा के तरफ से जो फंदा जैसा है उस तरह से बना लेंगे। तो हम उल्टा के तरफ से बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम उल्टा के तरफ से पूरी सिलाई बना लिए हैं और अब हमारा ये आठ सिलाई का डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है। यही आठ सिलाई को आपको पूरे sweater में रिपीट करते जाना है। तो हम एक सिलाई आपको रिपीट करके दिखाते हैं। तो देखिए पहला फंदा को सीधा से उतार लेंगे, धागा को आगे करेंगे, तीन फंदा उल्टा बनाएंगे। एक, दो, तीन। तीन फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदा सीधा। एक, दो, दो फंदा सीधा, फिर धागा आगे, दो फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे, दो फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदा सीधा, फिर धागा आगे, तीन फंदा उल्टा।
फिर धागा पीछे और लास्ट के फंदा को सीधा से बना लेंगे। तो देखिए हम एक सिलाई आपको रिपीट करके दिखा दिए हैं। इसी तरह से आपको पूरे sweater में पूरे इसी आठ सिलाई को रिपीट करते जाना है। तो हम थोड़ा सा आपको रिपीट करके दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम थोड़ा सा रिपीट कर लिए हैं और पूरे sweater में आपको इस तरह का डिज़ाइन दिखेगा। तो दोस्तों आपको मेरा ये sweater का डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया हो तो लाइक करें और ढेर सारा शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.